नमस्कार दोस्तों, चैनल में सभी दर्शकों को स्वागत है। दोस्तों, आज हम जो मैं आपको मंत्र बताने जा रहा हूँ या वश में करने के लिए जो मंत्र बताने जा रहा हूँ वो है सासू माँ को कैसे वश में किया जा सकता है। जी हाँ दोस्तों, सासू माँ को ज़रूर वश में किया जा सकता है मंत्र उच्चारण से, वो कैसे वो मैं बताऊंगा। उससे पहले दोस्तों, अभी तक आपने अगर हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जल्दी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाला हर एक वीडियो आप बिना रुकावट के देख सकते हैं। दोस्तों, आपके घर में अगर कोई समस्या हो रही है सासू माँ को लेकर, आप अगर घर में शांति बनाए रखना चाहते हैं और सासू माँ से अच्छा रिश्ता रखना चाहते हैं, उससे प्यार करते हैं लेकिन वो आपसे प्यार नहीं करते, बात बात पे ताना मारते, बात बात पे झगड़ा करते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है। दोस्तों, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि ये जो वीडियो है इसको स्किप करके या काट काट करके मत देखिए, क्योंकि बीच में कोई एक मंत्रोच्चारण भूल हो गया या तो फिर आप नहीं कर पा रहे हो तो ये काम नहीं करेगा। इसलिए दोस्तों अंत तक ज़रूर देखिए और लास्ट में मैं बताऊंगा घर में ये जो झगड़ा होता है इसमें शांति बनाए रखने के लिए क्या टिप्स है वो मैं बताऊंगा। उससे पहले तो मैं बता देता हूँ, सासू माँ से अगर आपको प्यार है या चाहते हैं आपके घर में रहे लेकिन उनसे प्यार बनाए रखे, तो इसके लिए जो मंत्रोच्चारण है वो मैं बता देता हूँ। सबसे पहले तो सुबह नहा धो के सूर्य देवता को पानी चढ़ाना है। पानी एक तांबे वाला जो लोटा है उसमें लेके आप सूर्य देवता को पानी चढ़ाना है। फिर गणेश जी के सामने गणेश जी का पूजा करना है। उसके गणेश जी का पूजा करने के बाद आप गणेश जी का पूजा करने के बाद शिव जी का लिंग के सामने, शिवलिंग के सामने उसमें कच्चा दूध से शिवलिंग को अभिषेक कीजिए और बताइए ओम, मेरे साथ मंत्रोच्चारण कीजिए और बताइए ओम नमः शिवाय। जी हाँ दोस्तों, ओम नमः शिवाय ये मंत्रोच्चारण कम से कम 101 बार करना है। और साथ ही आप शिव जी को कोई प्रसाद चढ़ा देना है, उस प्रसाद को आपके सासू माँ को खिला देना है। देखना दो दिन में ही, दो दिन में ही आपको असर देखने लगेगा। और दोस्तों, अगर आपको, अगर आपको घर में शांति बनाए रखना है तो व्यक्ति आपका परिवार में आग लगा रहे हैं या झगड़ा कर रहे हैं, उसके सोने के नीचे एक बांसुरी रख देना। बांसुरी बांस का होना चाहिए, वो बांसुरी लगा देना। बांस की जो बांसुरी का मधुर धुन होता है, उस धुन से आपका परिवार में शांति फिर से लौट के आ जाएगी। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए आपके दोस्तों को, आपका परिजनों को, ताकि दूसरे भी इससे फ़ायदा उठा सके। फिर मिलेंगे दोस्तों कोई दूसरा वीडियो के साथ, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। नमस्कार दोस्तों।